नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी हो पहले उसका आंसर करने के बाद ओवरऑल palm reading पर आएंगे। तो बहुत कम उम्र से आपने काम शुरू किया है लेकिन अभी भी अंडर डेप्ट ही चल रहा है। बहुत दफ़ा डेप्ट क्लोज करते करते वापस से डेप्ट लेना पड़ गया। तो ये स्थिति कब तक चलेगी, घर कब तक होगा, बच्चों की लाइफ कैसी रहने वाली है। तो यहाँ पर आपके अगर हम भाग्य रेखा के बारे में बात करें सबसे पहले, तो यहाँ भाग्य रेखा की जो स्थिति है वो कुल मिलाकर के ठीक है, लेकिन भाग्य रेखा के नीचे में या पीछे में थोड़ा बहुत भी जब इस तरह का बिखराव होता है या कोई एक अनदर हल्की सी लाइन चलती है, जैसे इस पाम पिक में क्लियर नहीं दिखेगा, इसके लिए आते हैं अनदर पाम पिक पे। जैसे ये आपका अनदर पाम पिक है और इसके क्लोज हम करें तो यहाँ पर आप एक कॉम्बिनेशन देख पाएंगे कि ये हल्की हल्की सी आपको रेखा दिख पाएगी यहाँ पर जो इसके क्लोज में चल रही है। लेकिन एज नॉर्मल जब पाम पिक देखेंगे या हथेली देखेंगे तो ये रेखा इतनी स्पष्ट नहीं दिखती है, पीछे में रहती है, इसलिए ऐसा लगता है कि ये दबी हुई है। तो इस प्रकार की जब भी पीछे रेखा होती है खासकर भाग्य रेखा के, तो ये क्या करती है, भाग्य के असर को थोड़ा कम कर देती है और दूसरा एफर्ट्स जो है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। तो आपके जो संघर्ष है या जो मेहनत है वो बहुत ज़्यादा तीव्र गति का है या बहुत ज़्यादा ही बड़े लेवल का है, लेकिन उसके कंपेरिजन में जो पैसा आना चाहिए या जो जीवन में सुख मिलना चाहिए पैसों का, वो कहीं ना कहीं नहीं मिल पा रहा है। चिंता वाली बात नहीं है, ये रेखा मस्तिष्क रेखा तक पहुंची और फिर रुक गई है। और अगर हम इस रेखा के एज के अकॉर्डिंगली जजमेंट लें तो 41 का पीरियड यहाँ पर ही दिखा रहा है कि 41 के एज तक आपको डेप्ट रहने के आसार हैं। 41 के बाद में आपकी भाग्य रेखा में पूर्णतः जो है यहाँ पर परिवर्तन हो रहा है और फिर ये रेखा सीधे गुरु को भी समा गई और शनि पर भी पहुँच गई। तो यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो 42 के बाद का जो आपके जीवन में समय रहने वाला है वो लाइफ का सबसे बेस्ट समय आपका शुरू हो जाएगा और कंटिन्यूस ग्रोथ रहेगी, क्योंकि उस उम्र में या उस उम्र के बाद से या 42 से ही लगातार आपको जीवन में सुख मिलेगा, संतुष्टि मिलेगा, काम सिद्ध होगा, पैसा अच्छा आएगा, पैसे का यूटिलाइजेशन अच्छा होगा, घर का सुख आपको निश्चित रूप से मिलेगा, क्योंकि आपके हथेली में सेल्फ मेड लक लाइन है और ऊपर से मरकरी लाइन भी निकली है। तो मरकरी लाइन पैसों को बनाती है, पैसों को एक प्रकार से बढ़ाती है। तो मरकरी लाइन जब हथेली में हो या मंगल की स्थिति हथेली में प्रबल हो तो खुद का घर निश्चित रूप से होता है। तो अगर बात करें कि कब तक होगा तो 100% 42 के एज तक आते आते हो जाएगा, क्योंकि 41 तक आपको संघर्ष है, 41 में ही आप अपने सारे डेप्ट या 41 के एज तक आते आते आप क्लियर कर पाएंगे। जहाँ तक रहा बच्चों का सवाल, तो आपके हथेली में जो बुध की स्थिति, बुध यहाँ पर कारक हो जाते हैं बच्चों के ही, बुध भी हैं, सूर्य भी हैं, गुरु भी हैं। तो यहाँ पर बुध की स्थिति बढ़िया जा रही है। और अगर हम गुरु के विषय में भी बात करें तो गुरु पर भी एक दो आड़ी रेखाएं निश्चित रूप से आ ही रही है। तो इस कंडीशन में बच्चे बहुत लायक निकलते हैं, संस्कारी निकलते हैं या भाग्यशाली निकलते हैं। तो बच्चों से लाभ अच्छा मिल पाएगा और बच्चों को जो सुख आप देने का सोच रहे हैं वो निश्चित रूप से दे पाएंगे।
आपको भी अभी बताया गया कि 42 के एज से आपको लाभ है, उसका एक सिग्निफिकेंस यहाँ पर स्क्वायर साइन। किसी भी तरह का स्क्वायर जब पाम में बनता है तो कहीं ना कहीं से बहुत अनंत लाभ मिलने के आसार या जीवन में सिक्योरिटी उस क्षेत्र से मिल पाता है। तो जैसे मंगल कारक किसके हो गए, आपके प्रॉपर्टी के हो गए, सूर्य से भी इंगेज हैं तो इस कंडीशन में करियर में भी पॉजिटिव चेंजेस या ग्रोथ होगा। और शनि की रेखा भी जुड़ी हुई है, यानी भाग्य, यानी सही निर्णय ले पाएंगे, सही जगह इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, सही तरीके का आपके पास अपॉर्चुनिटी आएगा। लेकिन ये सारी चीज़ें कब हो रही है, 42 और उसके बाद से लगातार। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है। आपका जो हथेली में सूर्य रेखा है वो बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में जा रहा है, तो पावर, पोजीशन एंड अथॉरिटी, ये तीनों चीज़ें आपको आने वाले 3 या 4 साल के अतिरिक्त निश्चित रूप से मिलने वाली है। और दूसरा जो हथेली मरकरी लाइन है, जो व्यापार की रेखा होती है, धन की रेखा होती है, स्वास्थ्य की भी रेखा होती है, उसकी स्थिति भी बहुत प्रबल हो रही है। तो पैसा दो अलग माध्यमों से आना, व्यापार कर पाना या कोई भी इंडिपेंडेंट वर्क कर पाना, ये सारे कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो पैसे से लेकर के संपत्ति, और संपत्ति से लेकर के बच्चे, और बच्चों से लेकर के घर परिवार, इन सब की स्थिति बहुत अच्छी होने वाली है। अब एग्जाम्पल एक और आप ये देखिए कि आपके जीवन रेखा में कितनी बड़ी बड़ी यहाँ पर आपकी वरीज लाइन अवेलेबल है। अराउंड अगर हम देखें तो 38 और 9 के एज तक, 39 या फिर 42 के बाद के ही समय ले लीजिए आप, यहाँ से धीरे धीरे सिर्फ प्रोग्रेस लाइन निकल रही है और कोई भी एक भी आड़ी रेखा आकर के यहाँ टच नहीं कर रही है। तो देख सकते हैं कि जीवन में आपको 38 तक खासकर, और जो समय आपके जीवन का रहा 33 से लेकर के 37 के बीच का, 33 से 37, ये सबसे ज़्यादा कष्टकारी था, क्योंकि इस समय पे लगातार राहु की रेखाएं आ रही हैं, लगातार वरीज हो रहा है, लगातार चिंता हो रहा है, ना रात की नींद खराब हो रही है, मेहनत का फल प्रॉपरली नहीं मिल पा रहा है, कल का दिन कैसा रहेगा, आगे का फ्यूचर क्या रहेगा उसी का नहीं पता। लेकिन आप 42 के बाद का समय देखिए, लगातार प्रोग्रेस लाइन क्यों निकल रही है, क्योंकि आप जो एफर्ट लगाएंगे उससे आपको लाभ ही मिलने वाला है। इसीलिए इन सबको सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। और यहीं से एक रेखा निकल के पूरा मरकरी की रेखा में कन्वर्ट हो रहा है, पूरा कवर करके जा रहा है। बस ये रेखा अभी क्या धुंधली है, कमज़ोर है, इसलिए इसका फल पूरा नहीं मिल पाएगा, परंतु इन फ्यूचर यहाँ मनी ट्रायंगल बन रहा है, स्क्वायर का साइन बन रहा है, सूर्य की स्थिति अच्छी हो रही है। इतने इंडिकेशन राजा बनाने के लिए, सफल बनाने के लिए, संघर्ष के द्वारा सफलता मिलने के लिए, और जीवन इतना सक्षम या इतना शुभ बनाने के लिए कि बच्चे या उनकी भी आने वाली पीढ़ी फिर चिंता ना करे, काफ़ी होता है। और ये सारी चीज़ें आपको रिटर्न क्यों आ रही हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ क्यों हो रही है, जबकि आपके हथेली में चंद्र पे तिल है, शनि पर तिल है। चंद्र का तिल डिप्रेशन टेंशन दे देता है, शनि का तिल यहाँ पर हमेशा लॉसेस देता है, लेकिन सफलता क्यों दिखाई दे रहा है अब आपके हथेली में? यहाँ पर इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि आपके हथेली में सेल्फ मेड लक लाइन है, लाइफ लाइन से कनेक्टेड लक जो है लक लाइन है। तो अपना किया गया मेहनत, प्रयत्न या प्रयास बेकार नहीं जा सकता। इसलिए शनि की सीधी खड़ी रेखा भी मौजूद है जो ओल्ड एज बहुत अच्छा देती है, अपॉर्चुनिटीज़ अच्छा देती है, जीवन में कभी भी व्यक्ति को घुटने टेकने नहीं देती, हार मानने नहीं देती और अंततः जितने भी सत्कर्म किए हैं उसका फल दे ही देती है। सूर्य की रेखा क्यों इतनी साफ सुथरी अच्छी है? क्योंकि आपने कभी भी छल कपट या धोखाधड़ी या ऐसा कोई भी काम नहीं किया कि कोई भी आपके ऊपर उंगली उठा सके। इवन बड़े से बड़े लोगों को भी सम्मान देना पड़े, इस प्रकार की सूर्य रेखा है आपकी। आपकी हृदय रेखा जो एकदम शनि पर मुड़ गई है, लेकिन यहाँ पर जो गुरु है उसको पॉजिटिव कर गई, तो इसलिए ये इसने आपको धार्मिक, सात्विक और एक तरीके से दयालु, कृपालु बना रखा है। तो व्यक्ति जब अंदर से साफ होते हैं, कर्म जिनके अच्छे होते हैं, तो उनको चाहे कितना भी नेगेटिव जीवन में लिखा क्यों ना हो, पॉजिटिव ही मिलता है। और चाहे कितना भी व्यक्ति पॉजिटिव क्यों ना हो, दिल खराब है, कर्म खराब है, फिर वो कहीं ना कहीं जूझना पड़ जाता है। तो आपके केस में जो आने वाला समय है वो बहुत ज़्यादा प्रबल है, शुभ है और बहुत ही खुशी जीवन में लेकर के आने वाला है। तो अब आते हैं ओवरऑल पाम के एनालिसिस के ऊपर। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी या हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, थॉट्स पर बहुत जल्दी काम करना, जिसके विषय में सोचा उसके ऊपर फटाफट एक्शन लेना, ये बेसिक नेचर में होता है। ये बेसिकली इम्पेशेंट यहाँ पर बनाता है और बहुत जल्दी अपने लाइफ में निर्णय लेना या अपने निर्णयों में किए गए या बनाए गए योजना में परिवर्तन करना उसको दर्शाता है। शॉर्ट फिंगर के अंदर जुनून अच्छा होता है, सहनशीलता ठीक देखने को मिलती है, जीवन में हार नहीं मानते हैं, पर एक सबसे बड़ी कमी होती है कि सब्र नहीं रहता है। तो कोई भी काम करें तो सोच समझ के दूरदर्शिता रख करके करेंगे तो और ज़्यादा परफेक्शन या स्टेबिलिटी काम में आएगा। लिटिल फिंगर का पूरा झुकाव बाकी फिंगर के तरफ है, तो ये इस कंडीशन में आप जैसे ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड होते हैं, अपने फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं और अपने लाइफ में किसी भी तरह का सेक्रीफाइस अपने फैमिली के लिए करते हुए पीछे नहीं हटते। यहाँ पर इसीलिए आपको आपके घर परिवार में सम्मान या इज्जत आगे चल के या लगातार बहुत अच्छा मिलता रहेगा। यहाँ पर बुध की फिंगर को अगर हम देखें तो उसकी स्थिति ख़राब नहीं है, ठीक है, फर्स्ट फिंगर तक पहुँच भी पा रही है, तो कम्युनिकेशन ठीक रहता है, अपने बातों से या अपने कर्मों से दूसरों को अच्छा प्रेरित, प्रभावित या आकर्षित कर पाते हैं और अंततः अपना कमिटमेंट डेफिनेटली फुलफिल कर पाते हैं। इसीलिए ये बिजनेस सेंस या लक भी अच्छा देता है। थर्ड फिंगर की लेंथ ज़्यादा लॉन्ग है तो रिस्क टेकर बनाता है, तो जीवन में कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते। क्रिएटिविटी या आर्टिस्टिक क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती है, तो हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन या माइनर चेंजेस करने की आदत यह देता है। रिस्क टेकर बनाता है और रिस्क टेकर का सीधा तात्पर्य होता है कि खुद का एफर्ट आप अपने लाइफ में डालिए। अगर आपको किसी काम में अनदर इंटरेस्ट है, बिजनेस ही अगर करना है या कोई इंडिपेंडेंट वर्क करना है तो आंख बंद कर करिए, क्योंकि थर्ड फिंगर अच्छा है तो अंततः आपको सफलता दे जाएगा। फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न पे, तो आध्यात्मिक रुचि या धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति में बढ़ोतरी होती है। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाएं अच्छी हैं तो इस कंडीशन में ये बहुत ही मित्रतापूर्वक स्वभाव देता है। तो हर जगह रिश्ते अच्छे बनाना, लंबे रिश्ते बनाए रखना, मजबूत रिश्ते बनाए रखना, ये सारे कॉम्बिनेशन ये सीधी खड़ी रेखा दर्शाती है। तो बहुत रेयर ही दुश्मन बनते हैं या फिर रिश्ते बिगड़ते हैं, या आप जैसे जातक वो होते हैं जो दूसरे लोगों का काम अपने कॉन्टेक्ट्स के बलबूते पर कर देते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा होता है, बिजनेस में ज़्यादा लाभ देता है। ये फिंगर के जो नोट्स हैं वो उसकी स्थिति ठीक है, लेकिन शनि सूर्य डेवलप क्लियर कट नहीं है। तो इस कंडीशन में करियर के रिगार्डिंग प्रॉपरली डिसीजंस लेना, सेविंग अच्छे से नहीं कर पाना, या एक तरीके से कंटिन्यू एफर्ट तो डालना लेकिन किस डायरेक्शन में डालना है वो पता ना होना, तो ये करियर के रिगार्डिंग कन्फ्यूज़न को दर्शा रहा है। बाकी तो नोट अच्छे हैं जिसके कारण निर्णय बाकी सारी चीज़ों में घर परिवार में अच्छे ले पाएंगे, दूसरों की पढ़ाई लिखाई के लिए, दूसरों के करियर के लिए अच्छे डिसीजंस आप ले पाएंगे। Phalanges and internal mass develop ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी और रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छा होता है। और थंब का साइज़ यहाँ पर आपका शॉर्ट है, तो टू the point बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, क्विक डिसीजंस लेना, क्विक लाइफ में चेंजेस करना, ये आदत देता है। चेंजेस यानी अपने डिसीजन में, प्लानिंग में, थॉट प्रोसेस में, क्योंकि पीछे की ओर बैंड हो रहा है तो फ्लेक्सिबल नेचर होता है। अगर किसी के लिए आपके मन में गुस्सा है, दर्द है, दुख है, तकलीफ है, और वो व्यक्ति सामने आकर के क्षमा मांग ले या फिर अच्छे से व्यवहार ही कर दे, तो आप वो पिछली सारी बातें भूल जाएंगे। तो ये क्या होता है, ये फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि रात गई बात गई, वो व्यक्ति तो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। और इसके अलावा यहाँ पर आपके यव का भी चिन्ह है, तो ये इस कंडीशन में इंट्यूशन या सिक्स्थ सेंस अच्छा आता है। पूर्वानुमान, आभास, ये सपनों के माध्यम से भविष्य के दृश्य देख पाने की योग्यताओं को ये बढ़ाता है। आप जैसे जातकों का आलीशान घर का सुख पूरा होता है। जीवन में जितना भी मटेरियलिस्टिक डिज़ायर है, यानी अच्छा रहन सहन, खान पान, ऐशो आराम भरी जिंदगी, गाड़ी, बंगला, घर बार, ये सारी चीज़ें पूर्ण होती हैं। रेगुलर बेस्ड कुछ ही समय के लिए, लेकिन मेडिटेट ज़रूर करें या किसी भी मंत्र का चैंटिंग करें। जैसे शनि का ही आप जो है मंत्र का चैंटिंग कर सकते हैं, या चंद्र की स्थिति थोड़ी ठीक नहीं है जो आंतरिक रूप से व्यक्ति को डिस्टर्ब रखती है, तो ओम नमः शिवाय का भी जाप कर सकते हैं। तो ये चीज़ करने से आत्मीय संतुष्टि, खुशी, तरक्की, समृद्धि, विकास लगातार जीवन में होता दिखाई देने लगेगा। एक जो लक है वो आपका डेवलप्ड होता दिखाई देगा। पाम का स्ट्रक्चर इस तरीके का जब होता है तो इसे स्क्वेरिश पाम कहते हैं। ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा ही मेहनती बनाता है। इस कंडीशन में शारीरिक या मानसिक किसी भी प्रकार के पराक्रम या मेहनत से आप जैसे तक पीछे नहीं हटते और बहुत ही डाउन टू अर्थ किस्म का नेचर होता है।
बिल्कुल भी ईगो एटीट्यूड नहीं होता, शो ऑफ करने वाला व्यक्तित्व नहीं होता। छोटी चीज़ों में भी या कम रिसोर्सेज में भी बहुत अच्छे से अपने जीवन को यापित कर पाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देख लें आपके अब गुरु पर्वत के विषय में, तो गुरु पर्वत पर कुछ प्रोग्रेस लाइंस भी हैं। ऐसी प्रोग्रेस लाइन्स होना अच्छी होता है क्योंकि यह व्यक्ति को महत्वाकांक्षी बनाती है, हार मानने नहीं देती है और जीवन में लगातार ऊंचाइयों पर जाना, लगातार बढ़ते रहना, अपने आप को संतुष्ट नहीं रखना, ये कॉम्बिनेशन देती है। लेकिन गुरु पर्वत यहाँ से थोड़ा दबा हुआ है बीच से, तो घर परिवार में संघर्ष रहता है, तकलीफ रहती है, खुशी या संतुष्टि उतनी नहीं मिल पाती। जो भी एक्सपेक्टेशन आप अपने घर परिवार में लगाएंगे वो पूरा होने में तकलीफ आएगा, इसलिए वहाँ से एक्सपेक्टेशन ना लगाएं, बल्कि जितना हो सके दे दीजिए। और ये जो अनदर प्रोग्रेसिव लाइन्स हैं इस तरह की, ये भी व्यक्ति को महत्वाकांक्षी बनाती है। इस प्रकार की महत्वाकांक्षा में थोड़ा फ़र्क होता है। जो लाइफ लाइन से जुड़ी रेखा निकलती है ये आपकी महत्वाकांक्षाओं को दर्शाती है कि आप अपने जीवन में खुद के लिए क्या करना चाहते हैं। और इस तरह की जो ऊपर की तरफ से रेखा निकलती है ये दर्शाती है कि आप दूसरों के लिए क्या क्या करना चाहते हैं। तो आप अपने जीवन में दूसरों की जिम्मेदारियां चाहते या ना चाहते हुए भी ज़्यादा लेंगे या दूसरों के लिए ज़्यादा अच्छा सोचने करने में समर्थ रहेंगे। अब आते हैं शनि के विषय में ही। तो शनि पर हम देख सकते हैं कि भाग्य रेखा की स्थिति बहुत अच्छी जाने लग रही है और आगे चल के ऊपर से आने वाली रेखा भी जो यहाँ पर जुड़ जाएगी। फिर उसके बाद आपको जीवन में लगातार प्रगति, समृद्धि, विकास या जो पैसा है उसका भरपूर यूटिलाइजेशन हो पाएगा। यहाँ पर जो छोटी मोटी रेखाएं इधर पे काट रही हैं ये सब मनी लॉसेस देती हैं, ये सब गलत जगह पैसा लगा देती हैं। तो ये सब समय निकल चुका है आपके जीवन का। जो अभी बताया था यहाँ पर 33 से 37 के बीच का समय, उसी समय पे ये आपके जो भाग्य रेखा उस पर रेखाएं काट रही हैं, लेकिन उसके बाद से कोई तकलीफ़ नहीं है। तो थोड़ा बहुत अभी भी उतार चढ़ाव रह सकता है, अभी 39 का ही पीरियड है, लेकिन 41 के एज से कोई तकलीफ़ नहीं रहेगी। तो थोड़ा सा पेशेंस रखें या जो ओम नमः शिवाय का जो जाप का कहा गया है वो करिए, उससे लाभ मिलेगा। शनि की स्थिति अच्छी जा रही है, बाय फोर का साइन बन रहा है, तो निश्चित ही बहुत सारे लोगों का जिम्मेदारी होता है या खर्चे अलग अलग माध्यम से होते हैं, पर पैसों की कोई कमी तंगी फिर नहीं आती जब ऐसा कॉम्बिनेशन होता है। तो यहाँ पर जो बीच में ऐसी रेखा देख रहे हैं इन्हें विद्या रेखा कहते हैं। कंसल्टेंसीज के काम से या बिजनेस के काम से लाभ बहुत अच्छा देती है ये रेखाएं, और किसी भी तरह के बिजनेस के काम से भी। जब बीच का ये पोर्शन उठा हुआ हो तो थोड़ा सा मूडी पर्सनैलिटी होता है, थोड़ा सा सीरियस टाइप ऑफ नेचर हो जाता है। तो भीड़ से अलग रहना, एकांत प्रिय किस्म का व्यक्तित्व होना वो दिखाता है। सूर्य की रेखा मस्तिष्क रेखा से भी निकली, लेकिन एक अनदर लाइन निकल के आगे बढ़ी, तो इसीलिए आपके अंदर योग्यताएं अच्छी हैं बड़ा पद सम्मान प्राप्त करने की। लेकिन नीचे की तरफ जब अनेकों रेखाएं होती है तो कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा होता है कि कौन सा काम चुने ना या ना चुने, लाइफ में करियर में चेंजेस करें या ना करें। तो इसीलिए अब यहाँ पर स्क्वायर का साइन भी आने लग रहा है। स्क्वायर का साइन आना या त्रिशूल जैसा चिन्ह बनना, ये सारे कॉम्बिनेशन कंफर्म करते हैं कि position, authority, name, respect and success, wealth यानी पैसा, ये पांचों चीज़ें अब जीवन में आपके बढ़ने वाली हैं और अलग अलग माध्यमों से नाम होना या पैसा आना, इस तरह का त्रिशूल का चिन्ह जो बनने वाला है वो दर्शाता है। और वेल्थ अच्छा हो पाना या सेविंग अच्छा हो पाना, इस तरह का स्क्वायर दर्शाता है। तो प्रगति तो काम में बहुत शानदार होने वाली है। और we symbol का साइन जब इस तरह से बनता है तो इसे यशस्वी योग कहते हैं, बुधादित्य योग कहते हैं। यशस्वी योग यानी कि अच्छा खासा रहन सहन, खान पान या ऐशो आराम भरी ज़िंदगी के साथ अच्छा घर बार का सुख भोग पाना। और दूसरा बच्चे लायक निकलना या बच्चों से लाभ अच्छा मिल पाना। और दूसरा होता है यशस्वी योग के अलावा बुधादित्य योग। तो बुधादित्य योग में अपनी बुद्धि विवेक का सदुपयोग कर पाते हैं, इसीलिए मरकरी के ऊपर अधिक रेखा आने लग रही है, जो व्यापार के माध्यम से, कॉन्टैक्ट के माध्यम से, कम्युनिकेशन के माध्यम से, शेयर मार्केट से कहीं ना कहीं आपको लाभ देगा, निश्चित ही देगा। आप जैसे जातक वो होते हैं जो दूसरों का दुख दर्द समझते हैं, खुद से जितना बन सक रहा है दूसरों की मदद करते हैं। तो बहुत अच्छा हीलर हो पाना, लोगों को मोटिवेट कर पाना, जोड़ पाना और अच्छे तरीके से उनसे काम भी निकलवा पाना, ये सारे कॉम्बिनेशन ही देता है। इसीलिए देख सकते हैं कि जो मरकरी लाइन है उसकी पोजीशन कितनी स्ट्रॉन्ग आपके पाम में जाने लग रही है। जो बिजनेस लग देता है, तो आंख बंद कर आप कोई भी बिजनेस 41 या उसके आसपास से करिए, आपको लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। हृदय रेखा में जब इस तरह का बिखराव होता है तो कोलेस्ट्रॉल इश्यूज आते हैं, नहीं तो शुगर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम आने की संभावनाएं बढ़ती हैं। तो खान पान के विषय पे विशेषकर ध्यान देवें। अभी ये दिक्कतें नहीं आएंगी, ये दिक्कतें 49 प्लस के बाद आपको फेस करनी पड़ सकती है। इसके अलावा यहाँ जो हृदय रेखा वो शनि पर रुका हुआ है, तो पैसों के ऊपर ज़्यादा रुझान ध्यान देखने को मिलता है। भले ही साफ सुथरा दिल का व्यक्तित्व हो, भावुक हो, लेकिन पैसा लाइफ में बहुत ज़्यादा आपको ध्यान केंद्रित करवाएगा। इस कंडीशन में हिडन पर्सनैलिटी हो जाता है, अपने मन की पूरी बात बहुत कम ही किसी को बता पाते हैं। और यहाँ से एक बहुत हल्की सी शाखा जुपिटर पे जा रही है, तो पैसे के लिए कोई गलत कर्म या धोखाधड़ी, इन सारी चीज़ों से ये रेखा आपको बचा रही है। तो सात्विक, धार्मिक या आध्यात्मिक रुचियों को भी बढ़ा रही है। तो इस स्थिति को कभी भी खराब नहीं कहते, लेकिन हाँ, पैसों के रिगार्डिंग चिंतन मनन या बहुत ज़्यादा ही जीवन में सीरियसनेस पैसों के रिगार्डिंग देखने को मिलता ही है, और उस कारण से चिंताएं भी ज़्यादा रहती है। तो अगर पैसों के विषय में या डेब्ट के विषय में उठ करके जीवन अगर देखा जाए या जिया जाए तो ज़्यादा मज़ा आपको या आपके घर परिवार को या आपके जीवन में आपको खुद को देखने को मिलेगा। मस्तिष्क रेखा की स्थिति देखी जाए तो बिल्कुल ठीक है, आपकी मस्तिष्क रेखा की लंबाई अच्छी है। तो इस कंडीशन में भले ही लॉन्ग हार्ड डीप स्टडीज़ हो या ना हो, यानी बहुत लंबी चौड़ी पढ़ाई हो या ना हो, जैसे कि ग्रेजुएशन आज के टाइम में तो पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया, MBA वगैरह, जो कि डिग्री की होती है, तो इस तरह की मस्तिष्क रेखा डिग्री करवाती है या बहुत बड़ा पढ़ाई लिखाई कराती है। लेकिन ये इस बात को नहीं दर्शा रहा है कि पढ़ाई लिखाई लंबी होगी, ये इस बात को दर्शा रहा है कि मानसिक योग्यता बहुत अच्छी है। तो आप जैसे जातकों का मस्तिष्क जो है बहुत शार्प होता है, तो सीखने समझने बातों को याद रखने की योग्यताएं बहुत अच्छी होती हैं और इसीलिए लाइफ में जो जो एक्सपीरियंसेस गेन किया उसके बिहाफ पर डिसीजंस अच्छे ले पाते हैं, किसी भी बात के जड़ तक जा पाते हैं, गहन अध्ययन कर पाते हैं, to the point straight forward बात करना, सीधे जड़ की बात रख पाते हैं। और इधर पे जब बाइफोर का साइन हो तो एक से ज़्यादा कला में माहिर होते हैं या एक से ज़्यादा इंटरेस्ट लाइफ में देखने को मिलता है। मस्तिष्क रेखा जब भी लंबी हो तो ये बात तो कंफर्म है कि मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत या प्रबल हो जाते हैं, इसलिए विपरीत परिस्थिति माहौल लोगों का सामना डट करके कर पाते हैं और हार नहीं मानते। मानसिक स्थिति हमेशा प्रबल या मजबूत ही देखने को मिलती है। तो मस्तिष्क रेखा में या विवेक में या मानसिक योग्यता में कोई भी कमी आपके नहीं दिखा रहा है, इसीलिए सूर्य की स्थिति भी इतनी अच्छी जा रही है जब अत्यंत लाभ आपको निश्चित रूप से आपके ज्ञान, आपकी योग्यताओं का देगी। हाँ, छोटी छोटी रेखाएं हमेशा आकर के इधर डिस्टर्ब करती रही हैं, तो ये क्या होती है, ये डिज़ायर देती है, इल्यूजन देती है। ऐसी राहु की रेखाएं तो गलत निर्णय दिला देती है या भागो दौड़ी बढ़ा देती है। परंतु अब ऐसा कोई दिक्कत नहीं, अब तो ट्रायंगल ही बन रहा है सीधे, जो पैसा अच्छा देगा या सही निर्णय ले पाएंगे, सही जो अपॉर्चुनिटी उसको ग्रैब कर पाएंगे। यहाँ से भी कुछ प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है, लेकिन चिंता रेखा जैसा हमने देखा ज़्यादा थी। अब जीवन रेखा की स्थिति ठीक है, तो यात्राओं को सौभाग्य मिलना, जन्म स्थान से दूर जो है एक प्रकार से सेटलमेंट होना, वो कॉम्बिनेशन आ रहा है। बहुत कोई ज़्यादा सपोर्टिव लाइन नहीं दिखाई दे रही है लाइफ लाइन में, थोड़ी बहुत संघर्ष में सपोर्टिव लाइन आ गई, लेकिन इस तरह की जब सपोर्टिव लाइन नहीं होती है तो जीवन में ज़ीरो से खुद को शुरू करना पड़ता है लाइफ को, और विदाउट एनी हेल्प जीवन में आगे बढ़ना पड़ता है। मंगल का कनेक्शन है माइंड लाइन से, तो थोड़ा जल्दबाजी, हड़बड़ी या बेचैनी देता है। इधर की भी आड़ी रेखा अनावश्यक चिंताएं घर परिवार के रिगार्डिंग देती है या असंतुष्टि या बेचैनी देती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि लाइफ लाइन को टच नहीं कर रही तो जो घरेलू तकलीफ रहेगी या जो चिंताएं रहेगी वो आपको आपके जीवन में या घर परिवार में ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेगी। शुक्र अच्छे डेवलप्ड हो रहे हैं तो लग्जरीज कंफर्ट निश्चित बढ़ेगा। शारीरिक सुख, सांसारिक सुख, पारिवारिक सुख, दाम्पत्य सुख या तमाम तरह की सुख सुविधाएं, ये सारी स्थितियों में बहुत सुधार आएगा। ये सारी चीज़ें बढ़ेगी जीवन में। केतु का भी कनेक्शन है आपके भाग्य रेखा में, तो एंसेस्टर ब्लेसिंग्स यानी पैतृक संपत्ति या पैतृक ईश्वरीय कृपा निश्चित रूप से प्राप्त होता है और लंबी आयु प्राप्त होती है। इस कंडीशन में जितना ज़्यादा अमावस्या पूर्णिमा के दिन डोनेशन किया जाए या लोगों को खाना खिलाया जाए, उतना ज़्यादा पितरों को खुशी शांति मिलती है, तो कृपा बरसती है। और कृपा बरसना यानी पैसा, समृद्धि, विकास या खुशियाँ जीवन में आपके खुद के आना, ये सारी चीज़ें हो पाएगी। तिल जैसा कॉम्बिनेशन जब भी होता है तो हम हमेशा अनावश्यक चिंता घेरे रखता है या हमेशा अंदर के तरफ मतलब अंदर से मन जो है खुश नहीं रहता, तकलीफ या डरा हुआ ज़्यादा रहता है। शिव जी की आराधना करने से जो चंद्रमा के रिगार्डिंग प्रॉब्लम है, जैसे मन के रिगार्डिंग, खान पान के रिगार्डिंग, घूमने फिरने के रिगार्डिंग, माता के रिगार्डिंग या जीवन में पैसों के रिगार्डिंग, ये सारी चीज़ों की स्थिति सुधरने लगती है, ठीक होने लगती है। तो इन सब के रिगार्डिंग फिर तकलीफ़ें नहीं रहती। और ट्रायंगल का साइन यानी 100% जन्म स्थान से दूर खुद का प्रॉपर्टी होने की संभावना को दर्शाता है। और जो अनदर इस तरह की लाइन है ये भी आपकी मरकरी लाइन में ही काउंट होती है, लेकिन ये जो रेखा है ये ट्रैवलिंग को भी मेनली इंडिकेट करती है। तो यात्राओं से भी जब लाभ अच्छा मिलता है या इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रैवलिंग एजेंसीज, इन सब से जब लाभ के आसार अच्छे हो जाते हैं तो भी ऐसी रेखा आती है। और लेफ्ट हैंड में भी देखें तो मणिबंध की स्थिति अच्छी जाती है, तो स्वास्थ्य तो वैसे ये ठीक दिखा रहा है। और यहाँ पर भी आपकी मरकरी लाइन अच्छी है तो बिजनेस में या इंडिपेंडेंट वर्क से ज़्यादा लाभ मिलेगा। राहु की रेखा बहुत एक्टिव है लेफ्ट हैंड में, तो कहीं ना कहीं पास्ट जो एक्सपीरियंसेस आपने गेन किए हैं, यानी बुरे जो एक्सपीरियंसेस रहे हैं, चिंता रही है, उसको भुला नहीं पा रहे हैं आप, तो उन सबसे दूर हटने के लिए ही शिव जी की आराधना करिए, तो जीवन में बहुत अच्छा शुभ परिणाम आपको मुश्किल से मुश्किल 41 दिन के अंदर में मिल जाएगा। इसका क्या करना है, कैसे करना है उपाय, वो आपको शेयर कर दिया जाएगा। लेकिन ओवरऑल दोनों हथेली से स्थितियां बहुत अच्छी दिखाई दे रही हैं। बहुत जल्दी ही आपके जीवन में बहुत ही बड़े लेवल का तरक्की, समृद्धि, विकास होने वाला है। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।